नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसे कि पिछली कुछ वीडियो से मैं आपको पढ़ा रहा हूं अरिष्टाध्याय, यानी अरिष्ट किन किन स्थितियों में होता है। अरिष्ट को हम लोग जानते हैं। अरिष्ट एक ऐसा कष्ट है जो बहुत ही गहरा कष्ट होता है, चाहे वो चोट लगने की वजह से हो, चाहे वो बीमारी की वजह से हो, या किसी वजह से भी कोई कष्ट हो इंसान को, तो उसे अरिष्ट कहते हैं। तो पिछली कुछ वीडियो से मैं आपको अरिष्ट के बारे में पढ़ा रहा हूं कि किन ग्रहों के क्या क्या संबंध या ग्रहों के क्या क्या योग ऐसी स्थिति उत्पन्न करते हैं कि इंसान की जिंदगी में अरिष्ट हो सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट है कुंडली में देखना। उस कुंडली में उसको देखकर आप सावधानी बरत सकते हैं कि कब अरिष्ट हो सकता है, तो कैसी सावधानी बरती जाए, किस तरह की रेमेडीज ली जाए, किस तरह के मंत्रोच्चार किए जाएं, किस तरह का यज्ञ किया जाए, ये सब बातें आप ध्यान में रख सकते हैं अगर आपको ये मालूम हो कि आपकी कुंडली आपसे यह कहती है कि अरिष्ट होने वाला है। तो कैसे देखते हैं अरिष्ट? पीछे भी वीडियोस में बताया है मैंने, इसमें भी मैं आपको बताता हूं। अरिष्ट के बारे में बहुत सिंपल तरीका है। एक सबसे पहले योग आता है वज्र मुष्टि योग। वज्र मुष्टि योग उसको बोलते हैं। वज्र मुष्टि योग में क्या होता है, वो कहते हैं कि पाप द्य मध्य गते होरा सप्ताष्टमस्थिते चंद्रे सौम्य रबले दृष्टे जातो म्रियते ध्रुव भात्रम। क्या बोलता है ये? ये कहता है कि चंद्रमा पाप मध्य में हो। पाप मध्य में चंद्रमा मतलब कि चंद्रमा के दोनों ओर पाप ग्रह हैं। अगर किसी कुंडली में चंद्रमा के दोनों ओर पाप ग्रह हों और उसमें एक, सात और आठ भावों में, यानी पहले सातवें और आठवें भाव में हो चंद्रमा, यानी चंद्रमा पहले सातवें आठवें भाव में हो और पाप मध्य हो, दो पाप ग्रहों के बीच में हो, तो ऐसे में अरिष्ट होता है बालक। ये ध्यान रखना चाहिए कि किसी कुंडली में अगर ऐसा है तो अरिष्ट की शांति पहले ही कर लेनी चाहिए, अगर चंद्रमा पाप मध्य में है और वो पहले सातवें या आठवें भाव में इसमें बैठा। अच्छा, अगर सातवें आठवें भाव में चंद्रमा बैठा है और पाप ग्रह हैं और उन पर पाप दृष्टि है तो माता का अरिष्ट होता है, क्योंकि चंद्रमा माँ का कारक भी होता है, चंद्रमा माता का कारक होता है। सो सातवें आठवें भाव में पाप ग्रह हो और चंद्रमा वहां बैठा हो और उन पे पाप ग्रह की दृष्टि हो। पाप ग्रह कौन से होते हैं? सूर्य, मंगल, शनि, राहु, केतु। इनकी दृष्टि अगर उस पर हो तो उससे माता का भी अरिष्ट होता है, ऐसा सत्याचार्य जी ने कहा है सारावली के अंदर। तो ये जो मैं आपको बता रहा हूं ये सब श्लोक सारावली के दिए गए हैं, जिसमें अरिष्टाध्याय एक पूरा चैप्टर है, अरिष्ट के बारे में बताया गया है। दूसरा बताते हैं ग्रहणोपगते चंद्रे सक्रूरे लग्नगे कुजे अष्टमगे, यानी लगन में छीन चंद्रमा हो, ग्रहणोपगते चंद्रे यानी लगन में छीन चंद्रमा हो और पहले चौथे सातवें आठवें और दसवें भाव में पाप ग्रह हो, लगन में चंद्रमा हो और चंद्रमा भी क्षीण चंद्रमा, जो मतलब अमावस्या के आसपास का चंद्रमा होता है वो चंद्रमा होना चाहिए। तो लगन में अगर क्षीण चंद्रमा है, जिसे कमजोर चंद्रमा बोलते हैं, तो और पहले चौथे सातवें आठवें दसवें भाव में पाप ग्रह बैठे हैं और चंद्रमा पे किसी शुभ ग्रह की दृष्टि नहीं है। शुभ ग्रह कौन से होते हैं? बृहस्पति और शुक्र। अगर बृहस्पति या शुक्र चंद्रमा को नहीं देख रहा है तो मैं ऐसे में अरिष्ट अविलंब होता है, मतलब कोई बिना देरी किए इमीडिएट इफेक्ट से अरिष्ट होता। तो ये ध्यान देना चाहिए कि कभी भी कोई जातक की कुंडली आप देखें और जातक पैदा हो तो उसमें ये जरूर चेक कर ले कि पहले चौथे सातवें आठवें दसवें भाव में पाप ग्रह तो नहीं और लगन में छीन चंद्रमा तो, ये ध्यान रखना बहुत आवश्यक है। पांच चौ, पहले चौथे सातवें आठवें दसवें भाव में पाप ग्रह बैठे हो या पाप ग्रहों का प्रभाव हो दृष्टि का, और लगन में छीन चंद्रमा। उसका अगला श्लोक कहते हैं, धुन गते अर्क लगने यमे कुजे वा विपर्यये वापि अन्यत्र युते वेंदावशुभ दृष्टे च चिरान मृत्यु। ये क्या बोलते हैं? ये कहते हैं कि सप्तम में सूर्य व लगन में शनि या मंगल हो, सातवें भाव में सूर्य बैठा हो और लगन में शनि या मंगल में से कोई एक ग्रह, या लगन में सूर्य हो और सातवें भाव में शनि या मंगल और चंद्रमा मंगल या शनि से युक्त, मतलब मंगल या शनि जो भी बैठा हो चंद्रमा साथ में हो और पाप दृष्ट हो तो शीघ्र ही अरिष्ट होता है। ऐसा एकदम कुंडली में ऐसा देख के एकदम सावधानी बरतनी चाहिए कि सातवें भाव में सूर्य बैठा हो और लगन में शनि में या मंगल में से एक ग्रह हो चंद्रमा के, या लगन में सूर्य बैठा हो और सप्तम में शनि या मंगल में से एक ग्रह हो चंद्रमा के साथ, तो शीघ्र ही और उस पर पाप दृष्टि भी हो, सूर्य शनि मंगल राहु केतु शनि जितने भी ग्रह हैं ये इनकी पाप दृष्टि हो तो शीघ्र ही अरिष्ट होता है। पहले सातवें आठवें भाव होरा निधन अस्तगते पापे क्षीणे व्यय स्थिते चंद्रे, ये देखिए कितना बढ़िया करता है, व्यय स्थिति व्यय भाव में मतलब चंद्रमा, पहले सातवें आठवें और पाप पाप ग्रह बारहवें में क्षीण चंद्रमा, पहले भाव में सातवें भाव में आठवें भाव में पाप ग्रह हूं, पाप ग्रह का मतलब सूर्य मंगल शनि राहु केतु, और बारहवें में क्षीण चंद्रमा हो तो बालक का अरिष्ट होता है, ये ध्यान रखने योग्य बात। दूसरा श्लोक ये कहता है अरिष्टाध्याय का कि पहले बारहवें नवे आठवें भावों में चंद्रमा सूर्य शनि व मंगल, पहले बारहवें नवे और आठवें कोई से एक भाव में चंद्रमा सूर्य शनि में मंगल हो, या इन सब भावों में ये ग्रह डिस्ट्रीब्यूटेड हो, चंद्रमा सूर्य शनि में मंगल इनमें से किसी एक में हो, या चारों में चंद्रमा सूर्य शनि में मंगल बैठे हो, कोई एक ग्रह चंद्रमा किसी भाव में बार, पहले भाव में शनि बारहवें भाव में मंगल नौवें भाव में, इस तरीके से बैठे हो तब, और इनमें किसी भी ग्रह पर बृहस्पति की दृष्टि ना हो। बृहस्पति देखिए बहुत शुभ ग्रह होता है, देवताओं के गुरु होते हैं बृहस्पति, और बृहस्पति की दृष्टि जहां पड़ती है वहां पे एकदम भला होता है। बहुत ही कम स्थिति ऐसी होती है जब बृहस्पति की दृष्टि पड़े और उसके बावजूद भी कोई अरिष्ट हो जाए, अदरवाइज वो अरिष्ट को रोकता है। तो बृहस्पति की दृष्टि अगर वहां नहीं है, पहले बारहवें नवे आठवें भावों में चंद्रमा सूर्य शनि में मंगल हो और इनमें से किसी भी ग्रह पर बृहस्पति की दृष्टि ना हो तो बालक का शीघ्र ही अरिष्ट हो, ये ध्यान रखने योग्य बात है। अब क्या कहते हैं, अब वो कहते हैं लग्ने चंद्र अर्के व पापा बलीन स्त्री कोन निधनेशु सौम्य रेस दृष्टि युक्ता सद्यो मरणाय कीर्तिता यवने। ये यवनाचार्य, यवनों ने भी शास्त्र लिखा हुआ है पूरा, अपना यवनों का पूरा शास्त्र है, जैसे बृहत पाराशर होरा शास्त्र है, ऐसी यवनों के द्वारा भी लिखा गया है। उन्होंने भी बहुत चीजों में कहा है, अब बड़ी सही बातें उन्होंने कही हैं कि लगन में सूर्य या चंद्र हो, लगन में सूर्य बैठा हो या चंद्रमा बैठा हो, और पांचवें आठवें नौवें भाव में, पांचवें आठवें और नौवें भाव में, यानी संतान भाव में, आयु भाव में और भाग्य भाव में बलवान पाप ग्रह और कोई शुभ ग्रह की दृष्टि ना हो तो अरिष्ट पक्का होता है, ऐसा यवनों ने कहा। और ये सिद्धांत बहुत इंपॉर्टेंट सिद्धांत है।
कि लगन में सूर्य या चंद्र हो, पांचवें, आठवें, नवे भाव में पाप ग्रह, सूर्य, मंगल, शनि, केतु, राहु, इनमें से कोई एक ग्रह हो। अगर लगन में सूर्य चला गया तो मंगल, शनि, राहु, केतु में से एक आध ग्रह, तो उन पर किसी भी शुभ ग्रह की दृष्टि अगर योग नहीं है तो अरिष्ट हो। फिर कहते हैं शनि, रवि व शुक्र यदि साथ, सैटर्न, सन व वीनस, शनि, रवि व शुक्र यदि साथ हो तो अरिष्ट होता है। और ये तो ऐसा अरिष्ट होता है, शनि रवि व शुक्र साथ हों कि बृहस्पति की दृष्टि भी इन पे पड़ जाए तो अरिष्ट टल तो जाता है, लेकिन नौ साल की उम्र में, नौ वर्षों में वो अरिष्ट दे देता। किसी भी स्थान में चंद्रमा यदि मंगल सूर्य शनि से दृष्ट, किसी भी स्थान, कोई भी स्थान में बैठा हो चंद्रमा और वो मंगल सूर्य शनि से ग्रस्त, तो माता का अरिष्ट करते हैं, इसमें कोई दो राय वाली बात है ही नहीं, क्योंकि चंद्रमा माता का कारक है और चंद्रमा अगर दो या दो से अधिक ग्रहों से पीड़ित हो जाए, पाप ग्रहों से, तो वो माता को कष्ट देगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। तो चंद्रमा यदि मंगल सूर्य शनि से ग्रस्त हो और वो किसी भी स्थान में बैठा हो तो माता का अरिष्ट करते हैं। यदि शुभ ग्रह से ग्रस्त हो, अगर तीन पाप ग्रह से तो ग्रस्त है लेकिन शुभ ग्रह से ग्रस्त भी है, बृहस्पति से है या शुक्र से, तो अविलंब अरिष्ट नहीं देता, कुछ समय के बाद कष्ट, यानी शुभ ग्रह की इतनी महत्ता होती है कि वो अविलंब कष्ट नहीं देने देते, कुछ समय के पश्चात कष्ट। तो ये श्लोक भी बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको ध्यान देना है। कुंडलियों में ये सब अरिष्टाध्याय के जो योग है ये सारे पढ़ने हैं। उन्होंने अरिष्टाध्याय के बारे में भी दिया है, अरिष्ट भंग के बारे में भी दिया है, वो मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा अरिष्ट भंग कैसे होता है। लेकिन अरिष्टाध्याय में ये चेक कर लेना जरूरी है कि कोई कुंडली में अरिष्ट तो नहीं। पिता के कष्ट, कई बार क्या होता है कि बच्चा जन्म लेता है तो पिता को कष्ट होता है, वो कैसे बताया? वो कहते हैं रुधिर शनैश्चरे रष्टो दिवस करो दिवस जन्ममीतु यस्य पाप युतो वा हन्याते पितरम निसंशयम जाते। वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि दिन में जन्म होने पर, अगर किसी बच्चे का जन्म दिन में हो और सूर्य यदि मंगल व शनि से ग्रस्त हो या पाप ग्रह से युक्त हो, तो बालक के पिता को बहुत कष्ट हो। अभी पीछे माता को कष्ट दिया था या बालक को कष्ट के बारे में बताया गया था, अब यहाँ पिता के कष्ट के बारे में बताया गया है कि किसी बच्चे का जन्म दिन में हो और सूर्य यदि मंगल व शनि से ग्रस्त, सूर्य पीड़ित हो गया, सूर्य पिता का कारक होता है और पाप ग्रह से युक्त भी हो गया, तो दो या दो से अधिक पाप ग्रहों से पीड़ित हो गया, तो बालक के पिता को बहुत कष्ट देता। जन्म समय में सूर्य के साथ मंगल शनि हो, देखिए फिर पीड़ित हुआ, और बुध गुरु शुक्र में से कोई भी साथ न हो, क्योंकि बुध शुक्र और गुरु तीनों शुभ ग्रह हैं। बुध के बारे में तो यह है कि वो अगर शुभ ग्रह के साथ बैठा है तो शुभ, अशुभ ग्रह के साथ बैठा है तो अशुभ। अगर बुध अकेला है या गुरु शुक्र के साथ बैठा है तो शुभ कहलाता है। तो कहने का मतलब यह है कि जन्म के समय में सूर्य यदि मंगल शनि के साथ बैठा हुआ है और बुध गुरु शुक्र में से कोई भी उसको नहीं देख रहा है, तो पिता व दादा दोनों का अरिष्ट। तो आप देख सकते हैं कि कितना मतलब अरिष्ट में ये सब चीजें दी गई हैं। दिन में जन्म हो और सूर्य दो पाप ग्रहों के बीच में बैठा हो, पाप युक्त हो, तब क्या होगा? तो भी अरिष्टता को अरिष्ट होगा, क्योंकि दिन में जन्म हुआ और सूर्य दो पाप ग्रहों के बीच में बैठा हुआ और पाप युक्त है, यानी एक तरफ उसके पाप ग्रह बैठा है, दूसरी तरफ उसके पाप ग्रह बैठा है और पाप ग्रह के साथ बैठा हुआ, तो पिता को अरिष्ट होता है। सूर्य से आठवीं राशि में मंगल शनि हो, सूर्य जिस राशि में है उससे आठवीं राशि में मंगल शनि हो तथा उन पर किसी भी शुभ ग्रह की दृष्टि ना हो तो पिता को अरिष्ट होता है। सूर्य यदि चर राशि में पाप ग्रह से युक्त हो, तीन तरह की राशियां होती हैं आप जानते हैं, चर, स्थिर, द्विस्वभाव। पहली, चौथी, सातवीं, दसवीं राशि जो होती है वो चर राशि होती है। तो सूर्य यदि चर राशि में पाप ग्रह के साथ बैठा है तो विष, शस्त्र या जल से पिता को अरिष्ट होता, अर्थात पिता अल्पायु। तो ये भी बहुत ध्यान देने वाली चीज है कि सूर्य कुंडली में किस राशि में बैठा हुआ है। अगर चर राशि में है और पाप ग्रह से युक्त है, दो या दो से अधिक पाप ग्रहों से युक्त होना चाहिए या दो या दो से अधिक पाप ग्रहों से प्रभावित होना चाहिए, तभी ऐसा हो। चंद्रमा से अष्टम राशि में, ये तो सूर्य से उधर था, अष्टम राशि में ऊपर दिया हुआ था, अगर चंद्रमा से अष्टम राशि में या सातवें और नवे भाव में पाप ग्रह हो तो बालक की बालक की माता के साथ अरिष्ट, बालक को तो अरिष्ट होता ही है, साथ में माता को भी अरिष्ट होता है, क्योंकि चंद्रमा माता। तो ये मैंने आपको अब बताया। अब विदेशस्थ पिता का योग अगले में मैं आपको बताऊंगा। तो आशा करता हूं कि आप ये समझ गए होंगे। आ, कोई कमेंट्स आपके हों तो जरूर लिख के भेजिए, क्वेश्चंस आपके हों astrology से संबंधित कोई भी क्वेश्चन हो उसको आप लिख के भेजिए, क्योंकि मैं एक लाइव सेशन लेने वाला हूं या मैं आपका एक आएगा तो जितने भी क्वेश्चंस आपके, एक इंटरव्यू शायद आने वाला है, जितने भी क्वेश्चंस आपके हैं वो सारे क्वेश्चंस को हम लोग कवर कर लेंगे उस सेशन के अंदर और उसकी सूचना आप लोगों को मिल जाएगी। तो आप जितने भी क्वेश्चंस आपके वैदिक astrology से संबंधित हैं वो भेज। इसके अलावा हम बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं प्रोफेशन के बारे में, कैरियर के बारे में, एडवांस astrology के बारे में, रेमेडीज के बारे में या टैरो कार्ड के बारे में। तो जो लोग जिस भी बैच में इंटरेस्टेड हो उसमें अपना नामांकन करा सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।